Rahul Gandhi के जातिगत जनगणना बयान पर भड़की बसपा सुप्रीमो मायावती। जातिगत जनगणना पर नाटक कर रही है Congress. Congress के सर्वे सर्वा Rahul Gandhi से सतर्क रहे जनता। वर्षों से आरक्षण को खत्म करने के षड्यंत्र में लगी हुई है Congress. Rahul Gandhi आज जिस तरीके से विदेश में जाकर अपने ही देश को लेकर लगातार बड़े-बड़े बयान दे रहे हैं, कभी वो जातिगत जनगणना की बात कर रहे हैं तो कभी वो सिखों को लेकर बात कर रहे हैं, पर Rahul Gandhi के अमेरिका में दिए गए बयानों को लेकर आज भारत में काफी ज्यादा सियासत हो रही है। और अब बसपा की सुप्रीमो मायावती ने Congress के नेता Rahul Gandhi के ऊपर बड़ा हमला बोला है। जी हां, मायावती ने Rahul Gandhi के आरक्षण पर दिए गए बयान पर अब बड़ा पलटवार किया है और Congress से तमाम सवाल पूछ लिए हैं और यहां तक कि जनता से यह भी कह दिया है कि इस Congress और Congress के सर्वे सर्वा Rahul Gandhi से जनता जो है वो सतर्क रहे, क्योंकि आज Congress जो है वो एससी, एसटी और ओबीसी का आरक्षण खत्म करने में लगी हुई है। और एक ये बड़ा आरोप जो है वो मायावती के द्वारा लगाया गया है Congress पार्टी और Rahul Gandhi के ऊपर। दरअसल मायावती ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट यानी कि फॉर्मर ट्विटर एक्स पर आज एक दो तीन नहीं बल्कि पूरे पांच पोस्ट किए हैं और इन पांचों पोस्टों में Congress और Rahul Gandhi को आड़े हाथ लिया है और कहा है कि एससी, एसटी और ओबीसी का आरक्षण खत्म करने के लिए Congress सालों से षड्यंत्र में लगी हुई है। और दरअसल आपके लिए बता दें कि अमेरिका की जॉर्ज टाउन यूनिवर्सिटी में Rahul Gandhi छात्रों की ओर से आरक्षण को जारी करने को लेकर तमाम सवाल जब पूछे गए, जिस पर जवाब देते हुए Rahul Gandhi ने कहा कि आरक्षण को खत्म करने के बारे में Congress तब सोचेगी तब समय सही आ जाएगा, ये समय आरक्षण को खत्म करने का नहीं है। और आज इसी बयान पर जो है वो मायावती ने ये तमाम आरोप और Rahul Gandhi को लेकर बड़ी बातें कही हैं, यानी कि सीधा हमला Rahul Gandhi के ऊपर नाम लेकर आज मायावती के द्वारा किया गया है। मायावती ने अपना ट्वीट लिखते हुए कहा है कि केंद्र सरकार में, यानी कि केंद्र में काफी लंबे समय तक सत्ता में रहते हुए Congress पार्टी की सरकार ने ओबीसी आरक्षण को लागू नहीं किया और ना ही देश में जातीय जनगणना कराने वाली ये पार्टी अब इसकी आड़ में सत्ता में आने के सपने देख रही है। इनके इस नाटक से सचेत जो है वो जनता रहे, क्योंकि ये आगे भी जातीय जनगणना जो है वो नहीं करा पाएंगे। इसी के साथ मायावती ने जनता के लिए ये नसीहत दी कि Rahul Gandhi के बयान से और Rahul Gandhi से सावधान जो है वो जनता रहे। अब Congress के सर्वे सर्वा Rahul Gandhi के इस नाटक से भी सतर्क रहे जनता, जिसमें उन्होंने विदेश में ये कहा है कि जब बेहतर स्थिति, भारत बेहतर स्थिति में होगा तो हम भारत में एससी, एसटी, ओबीसी का आरक्षण खत्म कर देंगे। इससे यह स्पष्ट होता है कि Congress वर्षों से इनके आरक्षण को खत्म करने के षड्यंत्र में लगी हुई है। इसी के साथ मायावती ने कहा है कि इन लोगों के, यानी कि Congress, इन वर्गों के लोग Congress नेता Rahul Gandhi के दिए गए इस घातक बयान से सावधान रहें, क्योंकि ये पार्टी केंद्र की सत्ता में आते ही अपने इस बयान की आड़ में इनका आरक्षण खत्म जरूर कर देगी। ये लोग संविधान और आरक्षण बचाने का नाटक करने वाली इस पार्टी से जरूर सजग रहें। देखिए, यहाँ पर आरक्षण और संविधान बचाने की बातों को भी टारगेट किया गया है मायावती के द्वारा, जो बयान Rahul Gandhi और इंडी गठबंधन के तमाम नेताओं ने लोकसभा चुनाव के दौरान दिए थे। इसी के साथ मायावती ने कहा है कि Congress की आरक्षण विरोधी सोच है। देखिए, Congress की शुरू से ही आरक्षण विरोधी सोच रही है। केंद्र में जब इनकी सरकार थी, जब इन्होंने एससी, एसटी, ओबीसी आरक्षण का कोटा पूरा नहीं किया था, तब इनकी पार्टी को इनके इंसाफ ना मिलने की वजह से ही बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव ने कानून मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था। लोग सावधान रहें। कुल मिलाकर जब तक देश में जातिवाद जड़ से खत्म नहीं हो जाता है, तब तक भारत की स्थिति अपेक्षाकृत बेहतर होने के बावजूद भी इन वर्गों की आर्थिक और शैक्षणिक हालत जो है वो बेहतर होने वाली नहीं है। जातिवाद के समूल नष्ट होने तक आरक्षण की सही संवैधानिक व्यवस्था करना काफी ज्यादा जरूरी है। देखिए, मायावती ने तमाम चीजों को लेकर आज Rahul Gandhi से सवाल पूछे हैं और Congress के पुराने इतिहास को उठाकर आज पोल पट्टी भी खोल दी है कि जो Congress आज आरक्षण की बात कर रही है या जो Rahul Gandhi विदेश में बैठकर ये कहते हैं कि जब भारत की स्थिति ठीक हो जाएगी तो हम आरक्षण खत्म कर देंगे, ये वही लोग हैं ना इन्होंने अभी तक आरक्षण देने की बात की अपनी सरकार रहते हुए और ना ही तो इन्होंने जातिगत जातीय जनगणना कराई। जो Rahul Gandhi आज ये कहते हैं कि जातीय जनगणना कराने से जो छोटी जातियां हैं अगर उनका ब्यौरा निकलकर सामने आएगा कि कितनी जाति का कौन सा व्यक्ति है तो उसका विकास करना हमारे लिए आसान हो जाएगा। पर आज देखिए, जहां भारत अभी तक विकासशील देशों में ही है, जो अभी तक विकसित पूरी तरीके से नहीं हुआ है, वहां पर भी किस तरीके से ऐसे राजनेता जो विदेशों में जाकर बड़े-बड़े बयान तो जरूर देते हैं, हैं संविधान और लोकतंत्र को लेकर, पर वही भारत आते ही भारत को किस तरीके से जातियों में बांटने का प्रयास करते हैं। और आज Rahul Gandhi के इन्हीं तमाम बयानों को टारगेट करते हुए मायावती ने कहा है कि Rahul Gandhi जो कि Congress के सर्वे सर्वा हैं, इनसे सावधान रहने की जनता को जरूरत है। देखिए, Rahul Gandhi के इन तमाम बयानों का जो अब जिन भी राज्यों में विधानसभा के चुनाव हैं वहां पर खासा असर पड़ सकता है, क्योंकि अगर हम बात करें कई ऐसे राज्यों की जहां पर अभी चुनाव होने वाले हैं, वहीं पर Congress के नेता तमाम बड़ी-बड़ी बातें कर रहे हैं, चाहे फिर वो आरक्षण का मुद्दा हो या फिर वो कानून बचाने की बात हो, संविधान बचाने की बात हो। पर वहीं दूसरी तरफ अगर Congress का इतिहास देखा जाए तो इन्हीं चीजों की सबसे ज्यादा धज्जियां Congress की सरकारों में उड़ाई गई हैं। और अब जब हिस्ट्री निकलकर सामने आ रही है, क्योंकि सिर्फ मायावती ही नहीं बल्कि BJP के भी कई नेता Rahul Gandhi और Congress की जो पुरानी हिस्ट्री रही है, चाहे फिर वो चाइना के साथ एमओयू हो या फिर आरक्षण से संबंधित तमाम बयानबाजी हो या फिर कानूनों को ना लागू करने की बातें हो, आज जब ये लगातार सोशल मीडिया के माध्यम से जनता के सामने आ रही हैं तो कई सवाल जो हैं वो Congress को लेकर खड़े होते हैं कि जिस Congress ने आज तक जातीय जनगणना कराने के बारे में नहीं सोचा, जिस Rahul Gandhi को देश की जनता को एक नया विजन देने की कोशिश करनी चाहिए कि जिसकी वजह से जनता अपना नेता चुन पाए कि वाकई में Rahul Gandhi सही बात कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, पर Rahul Gandhi सिर्फ और सिर्फ देश को आगे बढ़ाने की बजाय पीछे घसीटने की बात कर रहे हैं। जिस तरीके से देश के विकास से ज्यादा Rahul Gandhi बस इसी बात पर जोर देते हैं कि हम तो जातीय जनगणना जो है वो पूरे देश में कराना चाहते हैं। देखिए, बिहार में भी जातीय जनगणना आरजेडी और जेडीयू की सरकार के द्वारा कराई गई, पर उसका भी कोई ज्यादा खासा नतीजा यानी कि ज्यादा फायदा आज बिहार की जनता को होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। पर उसी जातीय जनगणना को लेकर आरजेडी का कहना है कि ये तो बहुत बड़ी चीज जो है वो हमारी सरकार के द्वारा कराई गई थी। पर अगर सोशल मीडिया पर दो वर्गों के बीच इस पर डिबेट देखी जाए तो ज्यादातर जनता जो है वो जातीय जनगणना के पक्ष में नहीं है, क्योंकि आज हमारे देश को स्टेबिलिटी के साथ-साथ विकास चाहिए और इन्हीं तमाम चीजों को देखकर देश का जो यूथ है वो वोट करने जा रहा है, ना कि जातियों में बंटकर वोट करने जा रहा है। खैर, इस पूरे मामले पर आपकी जो भी राय हो आप भी हमें कमेंट कर कर जरूर बताइए। धन्यवाद।